हेलो श्रेंट्स, वेलकम टू माई नर्चर, मैं हो कृष्णा, कैसी हां सब लोग, मस, बढ़िया, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग, कार्वो हाइडेट का लेक्चर नमबर टू, जिसके अंदर हमको मोनो सेक्राइट्स को पढ़ना है, ठीक है, और मोनो सेक्राइट्स म में भी खास क्या जीज़ देखनी है, structure के बारे में, कैसे होते हैं structure, ठीक है? तो हो सब बाते हैं हम समझेंगे, और तीनी structure ने डिसकर्स करना है, गलुखोज, फ्रक्टो康 और गेलेक्टोज, यही तीनों अपने कोर्स में है, बास समझ में आगई, ठीक है है ड्रक्ष न है है गुलकोज के बारे में कहां फोकस रहेगा structure structure बोला है तो यहां पर तुम लोगों को structure बना-बना के practice करनी पड़ेगी समझाओंगा पॉफ सिंपल तरीका है ठीक है तो चलो start करते हैं लोग monosacrid structure को लेकर के बात सुरू करते हैं अपनी तो क्या कह रहा है यह गुलकोज यह कह रहा है गुलकोज is a type of type of carbohydrate गुलकोज क्या है एक carbohydrate का type है carbohydrate molecule का which is simple sugar सबसे simple हम लोग इस डिसकस कर चुके हैं गुलकोज is the simplest sugar है ना basic formula गुलकोज का याद हो गया होगा क्या होता है c6 h12 o6 हुआ कि नहीं हुआ अरे बोलो हाँ सुनगे अब ठीक है देखो मैं फिर कह रहा हूँ lecture देख रहे हूँ और हाँ अभी कुछ लोगों को दिक्कत है वही नोट्स मेरे अगर यह lecture देख लिया है मेरे जितने भी lecture है सब में नोट्स मिलेंगे description में बकाइदा link दिया होता है नोट्स आप ही लोगों के लिए बनाएं मैंने बहुत मैनत लगती है नोट्स में ठीक है न तो आप ही लोगों के लिए उसका पूरा फाइदा उठाएं ठीक है आगे आते हैं simple sugar with structural formula C6H12O6 ठीक है तो देखो जा रहा है यहाँ पर छोटा तरह structure दे रखा है उसका बात कर लें यहीं structure किसका glucose कहा यह carbon होता है हमारे पास carbon number 1 यह देख रहा है color नहीं देख रहा मार्किंग कर दूँ अब बिल्कुल देखो यह 1 हो गया 2 3 4 5 & 6 तो क्या करना है तुमको यहाँ पर पता है ना तो बिल्कुल तुमको यहाँ पर क्या करना as it is बिल्कुल थोड़ देखो कि 6 carbon लगा लेने है ठीक है नीचे से 1 2 3 फिर भी दिमाग में इसको set कर लेना है दिमाग में इसको क्या करना है set कर लेना जिससे की आगे यह चीज़े समझने में और भी रदा असान हो जाए बास समझ में आ रही है clear है तो चले next point की तरफ क्या बोलता है हमारा next point it is made up of 6 carbon atom यह 6 carbon atom का बना हुआ हुआ है दिग्गे हमको 1 2 2, 3, 4, 5, 6, 6 इसके अंदर carbon atoms है and an aldehyde group यह रहा देखो CHO aldehyde क्या होता है aldehyde क्या होता है CHO group होता है aldehyde क्या होता है CHO group होता है तो यह एक group यहां लगा होता है तुमारे पास दिग्ग्या होगा aldehyde group ठीक है therefore it is mentioned as an aldohexos ठीक है alde group देखो alde का मतलब क्या हो गया aldehyde ठीक है अब बात को समाज़ना aldohexos ठीक है न यह alde क्या दिखा रहा है कि group क्या लगा हुआ है aldehyde लगा हुआ है है कि यहां पर छे कार्बन है और ओस क्या रिप्रेजन करता है ओस यहां पर क्या रिप्रेंट करता है सुगा रिप्रेंट करता है यह बात समझ में आ रही है तुम लोगों को ओके तो aldohexos clear हुआ है ना यह बात clear होगी आगे आते हैं अब क्या कह रहा है यह दर natural form of glucose that is D glucose is also known as dextrose अब यह D क्या चीज़ है D को समझेंगे detail में यह भी इसका structure में naming में लिखा जाता है D glucose को क्या मतलब है L glucose को क्या मतलब है यह सब समझेंगे हम लोग ठीक है तो फिलाल यह ध्यान रखना जो natural form of glucose है glucose की जो natural form है है ना कुदरती तोर पर जो glucose पाई जाती है उसको हम लोग क्या कहते हैं D glucose कहते हैं के लिए रहे बात यह आगे आते हैं ठीक है glucose is the primary source of energy that is essential for living organism सबको पता है ना यह primary source of energy है जो की जीव जन्तों के लिए जो की जरूरी है किसके लिए living things के लिए अच्छा यह structure के लिए कर ले ना 6 carbon दिमाग लिए कर ले ना रोक करके 6 carbon ठीक है अच्छा इसको करोगे कैसे देखो मैं बताऊं सबसे पहले ऐसे कर लो एक द प्लिए रहे सबसे उपर किया लगा हुआ है एल डिहाई है ठीक है जन्हीं और यहां यहां और फिर यहां और यहां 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 गौट से देखो OH, OH, OH और OH अगर तुम इसको थोड़ा सा याद करना चाहते हो कि OH कहां कहां लगे हैं तो यह देखो, यह इस तरीके से तुम इसको देख सकते हो यह गया S type से ठीक है? क्या बना यह? S type का समझ में आ रहा हुआ यह तो याद करने का तरीका है यह किलियर है अब इसको और समझेंगे डिटेल में बिलकुल भी परिशान नहीं होना आओ आगे चलते हैं बात करते हैं इसकी आगे क्या वोड़ रही है प्लांट्स एंड आल्गी आल्गी मेरे खाल से किलियर है सब लोगों को क्या होता है है न काई जो होती है अपनी क्या है वर लोग वाटर लेते है फ्रांट्स एंड रोशनी और इन इसको आपसा कर चुक है वो अब कोड़ है क्या थी मोटर चुप ग श्रूष कॉइं टरब चूर्ज और लेते हैं इन धी आनिमज की बात कर रहा है अगर ग्लकोस इस फॉर्म्ट बाइदा प्रोसेस ओफ ग्लाइको जीनो लीसिस जो ग्लाइकोजन होता है एनिमल में कब बनता है एक तो हम बाहर से खाते हूँ एक अलग बात हो गई लेके हमारी बॉड़ी में क्या चीज मौजूद इस्टोर होयाती है ग्लाइकोजन याद है हम लोग जो च इसको ध्यान रखेंगे कहां आएगा यह तो कहां दिक्कत आएगी इसका इस्ट्रक्चर अलग-अलग होता है समझेंगे उस डेटेल में फिलाल इसको मार कर लेंगा ग्लकोजन इसको मोनोमर मतलब क्या होता है मैंने गवरी पहले बता चुका हूँ इसको मोनोमर क्या होते ह जैसे मैं बोल दूँ कि मेरे पास यह कुछ क्या है छले है रिंग है और इन छल्लों को मैं प्रोसेस करके मशीन की हेल्प से क्या कर दिया एक के अंदर एक डाल दिया अब यह क्या बन गई चेन बन गई तो मोनोमर जब आपसमें जोड़ी आते हैं तो क्या बन जाते हैं वापस से क्या दे देगी छले देगी और चेन का टूटना मतलब पोलीमर का टूट करके वापस मोनोमर बनना क्याक लाता है हम लों अक्सर यह वर्ड़ आया करेंगा हàiड्रोलाइसिस इसको बिल्कुल दिमाग में डालो बत्चो हाइड्रोलाइसिस मतलब किसी बड़ी और दूसरा है रिंग और साइकलिक फॉर्म अभी दो रूप इसके कहां से आए का से समझ में आया कि दो रूप इसके होते हैं तो देखो हम लोग चाहे तो डारेक्ट इसके दो रूप के बारें बात कर सकते हैं लेकिन मुद्दा ये है कि आखिरकार गुलकोस का structure open से cyclic कैसे हो गया कहां से हमको दिमांग में आया कि इसका structure ऐसा है तो देखो क्या हुआ सुरुवात करते हैं open chain structure of glucose की कैसे समझ में आया कि open chain structure है थोड़ा सा इसका starting लेते हैं हम लोग it was assigned the structure given below on the basis of the following evidences ठीक है जो हम लोग इसका open chain और ring chain की बात करते ना वह आई कहां से तो सबसे पहले सुरुवात में हमको पाया गया क्या मिला कि C6H12O6 जो glucose का formula है यहां सबसे पहले सुरुवात में मिला कि अच्छा इसके अच्छा कारबन है चलो अच्छी बात है अब उन हमने किया क्या जो glucose था क्या था मारे पास glucose यह तो लिख दिया हम लोगों को हमको ऐसे पता नहीं है लेकिन हाँ glucose को जब हमने react कराया किससे hydrogen iodide से और heat कर दिया उसको थोड़ा सा हमको क्या मिला N-hexane यानि कि जब मैं इसको heat करता हूँ और मेरे को सबसे लंबी chain जो मिली वो क्या मिली N-hexane जिसने यह proof किया कि इसमें कितने carbon होंगे एक दो तीन चार पाँच और छे यह proof करता है कि carbon जो यह है गुलकोस है उसके अंदर कितने carbon है छे carbon है और वो एक straight chain में लगे हुए है कैसे लगे हुए है straight chain में clear है फिर बाद में हमको समझ में आया अब तो हम यह यह जो starting वाला point है पहले हमको पता नहीं था यह हमको केवल कैसा था पहले गुलकोस था हमने हचाई डाल दिया हमें hexane मिल गया हमने hexane को चेक कर लिया identify कर लिया तो बाद में और study कर लिया फिर हमने बाद में study करके जो रहा कि एन hexane तभी बन सकता है जब structure कुछ ऐसा होगा उसकी बाद हम और बाद में करेंगे अभी दूसरा फिर क्या हुआ याने कि यहां से क्या suggesting that all the six carbon are linked इना state chain यह वाली reaction क्या सब्सक्राइश करती है कि कैसा है यह स्टेट चेन है कैसा है यह स्टेट चेन है कैसा है यह स्टेट च इसको इससे react कराया to form an oxyme यह देख रहे हो तो color change करते है ताकि चीज़े clear हो this is oxyme oxyme का मतलब क्या हो गया यह जो यह group लग गया नहीं हम पना कर गई ठीक है यह क्या बना जाकर के oxyme बन गया अच्छा oxyme कब possible है अब बताता हूं मैं and adds a molecule of hydrogen cyanide to give cyanohydrine और अगर हम लोग क्या add करें hydrogen cyanide को add करते हैं तो उसमें वो कुछ ऐसे जुड़ जाएगा cn उपर o h नीचे और यह compound क्यालाता है sinohydrine यह compound क्या क्या क्यालाता है sinohydrine तो यह कह रहा है कि sinohydrine तभी मिलेगा oxyme तभी मिलेगा जब उसके अंदर कोई क्या होगा कार्बोनिल ग्रूप होगा ठीक है the reaction confirms the presence of कार्बोनिल ग्रूप कार्बोनिल ग्रूप कार्बोनिल ग्रूप को हम दिसक्स कर चुके हैं क्या होता है यह वाला ग्रूप in glucose यानि कि यह विए बात देख रहे हो जब कार्बन ग्रूप होगा तो यह ला ओ चट जाएगा यह वाला एन यानिकी रियक्शन को अगर हम लेकर चलते हैं यहाँ पर तो देखो क्या होगा यह ओ है प्लस ह2 न ओएच है ना नहीं तो ओएच को मैंने ऐसा लिख लिए अब होगा क्या है यहां से OH2 वाटर मॉल्कूल निकल जाएगा और यह डायेट जूड़ जाएगा तो क्या मिल जाएगा मेरको यह मिल जाएगा ओक्जाय मिल जाएगा के लिए रहा है ठीक है ठीक इसी तरीके से यहाँ पर क्या हो जाएगा C डौल बांड O और प्लस H C और N तो यह तोटे और यह C प्लस तो प्लस वाले में कौन सा पार्ट जुड़ा आ करके? C N और उस पर क्या जुड़ा आ करके? OH प्लस तो यह OH बना यह C N बना और यह बिन गया तो साइनो हाइडरन तभी पॉसिबल है अगर कोई क्या होगा? कार्बोनिल गुरूप होगा तो यहां से हमें कान इसका मुलोग गुल्कॉनिक एसीड भी कहते हैं यह अच्छे से पढ़ लेना गुल्कॉनिक एसीड और रियक्शन विद माइल्ड ऑक्सिडाइजिंग एजेंट लाइक ग्रोमीर वाटर अब यहां पर एक चीज तुम लोगो समझने हैं थोड़ा सा और्गनिका पार्ट है जो माइल्ड ऑक्सिडाइजिंग एजेंट होते हैं माइल्ड मतलब हलके जो हलके ऑक्सिडाइजिंग एजेंट होते हैं वो एल्डी हाइड को तो ऑक्सिडाइज करके यानि की सी एच्छो ग्रूप को किसमें करूट कर देंगे सी ओ ओ एच में माइल्ड के अंदर यह छमत करता हूं तो यह इसको इसमें नहीं करता है तो क्योंकि माइल्ड ऑक्सिदाजिंग एजेंट लाइक ग्रोमीन वाटर का हमने इस्तमाल किया और वह क्या हुआ ग्लकोनिक एसीडियों बदल गया याने की डेफिनेटली यहां पर क्या मौजूद है जो कार्वोनिल गुरूप है वो डेफिनेटली क्या है यहां से बात समझ माती आ रही है कि आखिर ग्लकोज का इस्ट्रक्चर बना कैसे कि लिए रहे आ गया है फिर हम लोग फिर हम लोग हमें क्या देखा हम लोग देखा इसिटाइलेशं याने की हम लोग पता आकि होम को जब यहां पर यह और यहां पर यहां पर यहां पर क्या हुआ और नीचे वाला जो यह लास्ट वाला यहां पर इनके साथ जो एसेटिक एन हाइडराइट था मेरे पास क्या था एसेटिक यहां पर यहां पर देखो जा रहा यह यहां तो यह माइनस और यह प्लस हो गया अब यहां पर देखो जारा यह यहां टोटेगा यह minus और यह plus तो plus वाले के पास कौन सा part आ जाएगा negative वाला तो देखो यह वाला इतना part उठा करके ऐसे लगाओ ठीक है और यह h वाला part उठा करके यहाँ लगादो c के पास तो देखो यहाँ से यह break हुआ c h 2 o h है यह इस o h से यहाँ से यह break कर दो यह h चला गया यह h चला गया इस o पे कौन जुड़ गया आ करके यह वाला o co c h 3 o co और c h 3 यह पाटा के यहाँ जुड़ गया जितने भी o h थे वो सब इसके दवारा क्या हो गए replace हो गए इस वाले group के दवारा और जो compound बन के आता है that is your acetic anhydride अच्छा glucose sorry compound बन के आता है glucose pentacetate अब pentacetate तभी बन सकता है pentacetate बतलब 5 यह तभी possible है जब 5 o h group यहाँ पर मौझूद होंगे 5 o h group तो यहाँ से हमको क्या confirmation मिलता है since it exists as a stable compound 5 o h group should be attached to different carbon atom तो यहाँ से हमको यह confirmation मिलता है कि 5 o h group अब देखो यहाँ से एक बात याद हो जाएगी इदा है कि अलग-अलग c atom पर 5 जो o h लगे है किसी एक पर दो है नहीं सब पर अलग-अलग पर लगे है और 5 पर लगे हो है तभी हमको क्या मिला pentacetate मिला clear है आगे आते हैं फिर हमने क्या देखा कि oxidize करा दें किसी आद naitric acid naitric acid यह काफी strong oxidizing isn't होता है strong oxidizing यहाँ का क्या होगा जितने भी cho group होंगे उन सब को convert कर देगा किस में उन सब को convert कर देता है c o o h में cho convert कर देगा c o o h में जब किसका इस्तवाल करेंगे nitric acid का तो देखो जारा अगर मेरे पास क्या है यह glucose है this is glucose यह मेरे पास क्या है glucose है यह oxidation करा आया यह वाला उपर वाला cho किसम बदल गया यह carboxlic acid में और यह लाश्ट वाला देखो क्योंकि यह strong है तो इसके साथ साथ जो terminal o h है c o h this is your terminal terminal का मतलब last किनारे वाला terminal का मतलब last या किनारे वाला किनारे वाला जो o h group होगा strong nitric acid उसको भी क्या कर देता है oxidize करके किसमें कर देता है c o o h में तो यहां से मेरे क्या मिलता है sacric acid अब देख जारा sacric acid का formula क्या है simple है ना c o h c o o h और बीच में कितने है 1, 2, 3, 4 और 5 और last में 6 यहां पर क्या है o o h यह क्या है o o h और बीच में कितने है 4 यह हैं लगा देंगे यहां पर o h o h o h और o h तो यह एक साथ दिखा दिखा दिए ब्रेकेटम बंद करके है ना चार C है एक जैसे ही है तो उनको एक साथ दिखा सकते हैं हम लोग है ना जासे इनलों को पता होगा मांलो हम ऐसा लिख रहे है c s 3 c s 2 c s 2 c s 2 c s 2 और c s 3 तो यह सारे एक जैसे है तो हम यहां पर क्या लिख से है c s 3 c s 2 3 और c s 3 तो अगर सारे के सारे एक जैसे होते हैं तो हम उसको इस तरह से लिख सकते हैं तो यह ग्लुकोनिक एसिट अच्छा जो पीछे बनाता हमारे पास ग्लुकोनिक एसिट याद है किसे बनाता ब्रोमिन वाले से किसे बनाता ब्रोमिन वाले से क्या बनाता ग्लुकोनिक एसिट सेक्रिक एसिड में गुलकोनिक एसिड को भी किसम बदला सेक्रिक एसिड में अब क्या के चीज़े किलियर होगी अगर फिर से फटा-फट रिवाइस करते हैं कि इसका जो C लगे हुए है सारे सारे स्टेट लगे हुए दूसरा इसके अंदर एक कार्बोनिल ग्रूप है कार्बोनिल ग्रूप ही अल्डी हाइडिक ग्रूप है ये भी किलियर हुआ यहां से अब इसके अंदर पांच क्या लगे हुए है ओएस ग्रूप लगे हुए है ठीक है और यहां पर क्या है presence of primary alcoholic group जो last ये terminal OH group लगा हुआ है इसको आमनों क्या बोलते हैं? primary बोलते है primary alcoholic group भी इसके अंदर मौझाओ है अब उसके बाद क्या हुआ? बहुत सारी study हुई बहुत सारे structure बनाने कोशिस की गई और the exact spatial arrangement of different OH group अब मुश्में दिक्कत क्या आती है? देखो मैं आप लोगों समझाओं मैं यहां पर कोई चीज नहीं है जैसे कि मालो एक C carbon 3D में बात करें अगर जैसे कि मैं तुम से बोलूं कि एक pen यह है pen pen यहां पर आपर बात कर लेते हैं अब मालो यहां पर यह एक pen मेरे पास ठीक है तो यह सेंटर पर लगा हुए ऐसे माले सेंटर वेसी लगा हुआ है एक सब्सक्राइब लगा हुआ है और यह एक मालो चार है ना एक कार्बन की वैलेंसे कितनी होती है चार ठीक है तो अब यह जो एच लगे हुए है भाईया अगर तुमनों को थोगा सा और निक पड़ रखिए सारे ऐसे थोड़ना होते हैं यह एक दूसरे से अगर इस पेस में इसको देखें इसका 3D स्ट्रिक्चर देखें जो की बहुत माइने रखता है यह कार्बन है इस वाली उंगली से अंगुठा मेरा यहां होता तो इसकी सारी प्रॉपर्टी ही बदल जाती है ना सोचके देखो यार अंगुठा मेरा यह बीच वाले उंगली होता अब बीच वाले उंगली यहां होती मेरे हाथ का काम करने तरीके बदल जाते तो यह बहुत इंपॉर्टेंट है कि एक दूरी इनका अर्रेंजमेंट अगर बदल जाए तो इनकी पूरी प्रॉपर्टी चेंज हो जाती है अब यह लिखा हुआ है अग्जेक्ट इस्प स्पेशियल वर्ड बना है तुम्हारा स्पेश से इस्पेशियल एरिजमेंट की कौन सा एटम कि स्टरफ निकला हुआ प्रोजेक्ट हो रखा है ठीक है और डिफ्रेंट ओएज ग्रूप वास गिवन बाई फिशर सबसे पहले फिशर ने इसको एक्जेक्टली समझा और बत पढ़ लेना एक आइडिया लगता है ठीक है ना और जैसे मैंने पहले ही बता चुका हूँ क्योंकि हमको केवल फार्मेसी के साब से नहीं हमें एक्जिट एक्जाम के बारे में थुरा सा सोचना है क्या है इस्ट्रक्चर में क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना ऐसा ठीक है ये पहला दिया गुलकोज का ठीक है ना दूसरा दिया गुलकोनिक एसिड का और तीसरा दिया सैकरिक एसिड का तो अब तुमको उसर इसमें ऐसा खास क्या है तो बच्चों इसमें खास तुमको क्या याद रखना है इस्ट्रक्चर बनाने की पैक्टिस करनी है ओएच चेंज हो गया यह ओएच ऐसे करके कलर चेंज कर ले ओएच ऐसे फिर ऐसे और ऐसे करके ठीक है ना गुलकोस का इस्टक्चर बिलकुल ध्यान डगना ठीक है ना नीचे से तीन ओएच एक साथ है यह देख रो एक तरफ अभी इसमें भी एक खेल आएगा देखेंगे सम नीचे कर बादवागी ओएच के स्टक्चर में कोई चेंज नहीं है तो यह जो ओपन चेंज खुली हुई है स्टेट चेंज है अगर मैं इसको ऐसे बना तो स्टेट में लिखना लिखना की कोशिश करूं मैं तो देखो कैसा आ जाएगा यह तो देखो जारा कैसा हो दो दो ती चार पांच और एक लगा दो क्या सिए चो खताम हो इसकानी सिए चो यह उपर लग गया यह नंबर बना गया अब देख लो जारा सब अच्छा जब नॉर्मल लिख रहे हो तो सब में लगा दो कोई फरक नहीं पड़ता इस तरीके से ना सब में क्या लगे हुए यह क्या कर लो तीन लगाने के बाद क्या कर दो एक को पलड तो इसपर ही लिखते है ओके यहां पर इसे दे दिया है ठीक है ना तो यहां पर यह वेइघ S. अब यह बात समझ में आई, Fisher Structure या Open Chain Structure, क्यों इसको कहा जाता है, Fisher Structure, इतनी सारी हम लोगों ने क्या करी, इतनी सारा Experiment किया, तब कहीं जाकर कि बहुत सारी लोगों ने कोशिस की, Fisher उसमें काम्याब हो गए, और हम लोगों को पढ़ना पढ़ रहा है, क्या, Fisher Structure, अब इसमें एक खेल आ रहा होता है, that is D और L Configuration, क्या है यह D और L, क्यों लिखते हैं हम लोग, हम लोगों क्या लिखते D गुलकोज, है न, D गुलकोज या L गुलकोज, अब यह स्टार्टिंग हमने बात की थे कि D वाला Natural Form होता है, क्या मतलब है इसका D का और L का, तो देखो यहाँ पर क्या है, बता दू मैं, D और L Configuration क्या होता है, गुलकोज is correctly named as D प्लस गुलकोज, exact नाम लिखोगे अगर ग प्लस गुलकोज, यह इसकी सारी पॉपर्टी बताता है, क्या के पॉपर्टी बताता है, आओ देखे, D before the name of glucose represents the configuration, उसका configuration अच्छा, configuration बता रहा है, configuration का मतलब, जैसे कि मैं यहाँ पर हूँ, ठीक है, यह मेरे दो हाथ, एक इधार है, एक इधार है, और दो टांगे, इधार अरेंज हो रखे मेरी बॉड़ी में, बास समय मारी है, यह जो arrangement है, that is called configuration, तो configuration की चाओ तो हिंदी लिख लेना, जो arrangement होता है, 3D arrangement, कैसा arrangement, 3D arrangement जो होता है, कौन कहां पर लगा हुआ है, उसका हम लोग क्या कहते है, configuration कहते हैं, ठीक है, where, plus represent the dextro rotatory, यह मैं explain कर चुका हूँ, म मैं लेक्चर सारे देख रहे हो, director rotatory और new rotatory क्या होते हैं, फिर बता दू यहाँ पर थोड़ा अगर आप किसी solution से, एक light को pass कराते हो, ठीक है, और यह light कैसी होती है, बस इतना याद रखना है, यह light होती है, plane polarized light, कैसी light है यह, plane polarized light, ठीक है, अब यह खास तरीकी light होती है, ठी तो यह light क्या करती है, या तो निकलने के बाद left rotate हो जाएगी, या right rotate हो जाएगी, ठीक है, अगर solution की अंदर ऐसी छमता है, कि light को left या right rotate करा दे, तो हम लोग क्या इस्तमाल करते हैं, left के लिए leave rotatory, right के लिए dextro rotatory, यह बाद में पहले भी discuss कर चुका हूँ, तो यह कैसा है, dextro rotatory, और उसको referent करने के लिए हम लोग क्या लगाते हैं, plus का sign, ठीक है न, तो dextro rotatory nature of the molecule, it should be remembered that D and L have no relation with the optical activity of the compound, D और L का मतलब यह नहीं है, dextro rotatory और leave rotatory, D और L से हमको dextro rotatory और leave rotatory नहीं समझना है, जो plus और minus का sign लगता है, plus का लगता है dextro में और minus का लगता है, leave O म है, आगे देख लेंगे इसको हम लोग, ठीक है न, plus और minus का sign जो लगता है, वो लगता है, leave O के, dextro rotatory के लिए, और leave O rotatory के लिए, याने कि, यह जो साइन है, बीच वाला, यह तो dash लगा हुआ है, इसका कोई मतलब नहीं है, यह साइन है, ब्रैकेट में बंद है, यह साइन है, किसके लिए, dextro rotatory के लिए, dextro rotatory, याने कि, यह जो है, मेरे पास, गुलकोज, यह light को, right में rotate करवा देगा, आगे आते हैं अब, the meaning of D and L notation is as full of, फिर D और L का मतलब क्या है, D और L का मतलब क्या है, देखो, मैं यहाँ समझाता हूं, तुम लोगों को, हम लोग करते क्य है, हमारे पास, एक, optically active compound होता है, optically active, optically active मतलब, जो plane polarized light को, rotate करा दे, उसे कहते है, optically active compound, glycerally high, इससे हम लोग compare कराते हैं, ठीक है न, अब यह दोनों, एक दूसरे क्या होते हैं, इनको हम लोग कह सकते हैं, कि, अगर गौर से देखा जाए, तो ऐसा लग रहा है कि, यह क्य है, यह क्या है, यह क्या है, mirror image समझ लो, इसको न, यह क्या है, इसका mirror बन रहा है, हमें, OH यहाँ पर, OH यहाँ पर, H पीछे, H पीछे, हमें mirror के सामने खड़ हो जाते हैं, ठीक है, लेकिन, अगर इसको उठा करके मैं ऐसे लगा दू इसकी उपर, तो क्या यह, इसको फिट chiral हो, जो क्या हो, chiral हो, chiral का मतलब जिसके सारे चारो के चारो, जो वो होते हैं, bond होते हैं, उन पर अलग अलग अटम लगे हो, ठीक है, जैसे यहाँ पर CHO लगा हुआ है, यहां OH लगा हुआ है, CH2 लगा हुआ है, ऐसे ही item, chiral कहलाते हैं, और जो chiral होते हैं, लिख लेना जो chiral होते हैं, वही optically active भी होते हैं, थोड़ा सा यह extra point रहा है यहाँ पर, जो chiral होते हैं, वही optically active भी होते हैं, अब हमने क्या कहा कि, जैसे कि glycerally height दो रूप में रहता है, इस रूप में भी रहता है, और इस रूप में रहता है, और दोनों को अगर बीच में देखे हैं जो ये वाला इसका OH इधर होगा सामने साशे रख्या देखेंगे तो इस वाले का OH इधर होगा इस वाले का OH इधर होगा दोनों के OH अलग होंगा इसके वैसे उनकी property बदल गई, क्या property बदल गई light को rotate करने की property change होगी, समझे ना बहुत काईदे से, अब हमने इसको base मानते हुए, हमने इसको base मानते हुए, हमने कहा जो glucose इसको represent करेगा उसको हम कह देंगे D, जो glucose इसको represent करेगा उसको हम कह देंगे L कैसे represent करेगा, किस तरगे similarity देखेंगे हम लोग, तो देखो हम बता दूँ मैं हम लोग क्या देखते हैं, गुलकोस का जो सबसे नीचे वाला काईरल कार्बन होता है, सबसे नीचे वाला, last वाला काईरल कार्बन, उसको हम लोग चेक कर लेते हैं, अगर वो बिल्कुल इस तरह से होता है, तो D, अगर वो इस तरीके से है, यानि कि OH अपूजिट लगे हुए, OH सेम साइड लगे हुए, तो देखो यहाँ थोड़ा से बता जाता हुमें, तकि समझना असान हो जाएगा, यह देखो, इसका यहाला काईरल कारबन था है, अब इसका सबसे लास्ट वाला, एक, दो, तीन, चार और पाँच, सबसे काईरल कारबन, समझते जाना बात को, यह जारा गौर से जखो, बिल्कुल कैसा रिपिजन कर रहा है, इसकी तरह, तो इसको हम लोग बोलते हैं, डी प्लस ग्लिसरल्डी हाइट, तो यह भी हमारा क्या हो गया, डी प्लस, कुलूकोस, तो डी वाला कौन से लियर हुआ, यह क्या है बच्चो, यह डैस लगे हुए, यह क्या लगे हुए, डैस, यह है और यह है, डी का मतलब, यह क्या हो गया है, ग्लिसरल्डी हाइट के इस फॉर्मेट को रिपिजन कर रहा है, प्लस मतलब, यह क्या हो गया, डैस्टरी हो गया, तो ग्लिसरल्डी हाइट के किस फॉ इंडिकेट दा, relative configuration, तो ultimately है क्या, वो configuration बताना चाह रहा है चाहा ओएच्छ इधर लगा हुआ है कि इधर लगा हुआ कि इधर लगा हुआ है, किसके respect में? अच्छा, glucose में गुल्कोष का लोइस्ट वाले carbon का ओवएच्छ ठीक वैसी ही लगा हुआ है, जैसे को एल बोल देंगे ठीक है ना तो कह रहा है रिलेटिव कॉंपर्गेशन ऑफ पर्टिकुलर इस्टीरियो आइसमर्स अच्छा इस टाइब के जो बाउंद सोथे जो एक दॉसरे को देखने में वाइसा लगा रहा कि यह इसकी इसकी इमेज जैसी है इनको हम लोग क्या बोलते हैं इस्टीरियो आइस मर्स प्रेंफा क्या रही है बात क्लियर है ठीक है अंब हम लोग क्या कहते हैं stereo isomars of compound with respect to configuration of the some other compound एक की configuration को हम दूसरे के respect में जानच ते यानिगे glucose की configuration को हम लोग glycerality height के respect में जानच रहें ठीक है ना of some other compound configuration of which is known जिसका configuration हम को पता है इसका पता था इसी के respect में हमने glucose को भी जाचा या जाना तो तो इसलिए क्या हो गया यह D और L नूटेशन दी गई है जो glucose की configuration को represent करवाता है glycerol dehyde के respect में ठीक है In the case of carbohydrate this refer to their relation with the particular isomer of glycerol dehyde glucose की बात करें या carbohydrate की बात करें तो carbohydrate के case में हम लोग किसके respect में इसको क्या कर रहे हैं जाच रहे हैं चेक कर रहे हैं glycerol dehyde के respect में आग चारो बॉंड पे अलग-अलग एंटम या मॉल्लिकूल लगे हो एंड एड़िस्टीन टू इनश्यमरिक फॉर्म जो स्टीरो आइसमर्स होते हैं इनको हम लोग इनश्यमर्स भी बोल देते हैं इसको ब्लॉप लगे लिखेंगे और झाल रिखेंगे तो अड़ जिफ्चा हो सकता है पेपर लिखते हो इसको राइट-एंड साइड पर लिखेंगे के लिए रहे हैं जो कोई भी इसको रिप्रेंट करेंगा इसकी सिखाव भी इसको पाइटन होगा उसको अम लोग क्या बोलेंगे दी कॉंफिकेशन वेराइज इन-ट्रुप इस ओं लेफ्ट-एंड साइड ओए लेफ्ट-एंड साइड वह आज गुरूप कहा होता है लेफ्ट-एंड साइ और जो कोई भी L configuration को रिप्रेंट करेगा ग्लेसरल डियाइट को उसका हम लोग क्या बोल देंगे L बोल देंगे किलियर है यहां तो बात किलियर हो गई है फॉर एसाइनिंग दा कॉंफिरेशन ऑफ मोनो सेक्राइट इस दा लोएस्ट जब लोग लोएस्ट तो हम लोग हमेंसा किसको देखते हैं लोएस्ट वाले को देखते हैं दिरिया बात समझ में आ रही है अब ये सब बात रिच्वों इस ट्रक्टर में करनी पोड़ेंगी समझ लो बहुत सारी बाते इसमें डिमागों डाल लो फिर अपने बारे में इसके बारे में अपने मन से लिख सकते हो ठीक है तो डी और ल का कॉंसेट हमारा कि लियर हो गया इस्ट्रेट चेंड फिशर ने दिया कैसे दिया वो तीज़र एक्सपेरिमेंट किये थे पांचे एक्सपेरिमेंट उसकी बाद उसमें उनकी नेमिंग को डी और प्लस का क्या मतलब है नेमिंग का वह हमने समझ लिया अब बात करते हैं साइकलिक इस्ट्रक्चर ऑफ गुलको बात करने जा रहे हैं वह स्ट्रेट चेंड के स्ट्रक्चर एक्स्प्लेइन नहीं कर पा रहे थे क्या था पहला अब देखो डिस्पाइट हैविंग ग्रूप गुलकोस दो इस्किफ टेस्ट अब इस्किफ टेस्ट क्या होता हमें निकाल दो क्यों यह समझो कि जहां कहीं एल्डी हाइट ग्रूप होगा अगर कहीं पर एल्डी हाइट है तो इसकिफ टेस्ट देगा ही देगा बट गुलकोस नहीं दे रहा था खेल हो गया है यह अपर ठीक है एंड़ नोट फॉर्म दा हाइड्रोजन सल्फाइट अडिसन प्रोड़क्ट विद एन एच-सो-3 यहां पर होगा क्या यह ब्रेक करेगा प्लस और माइनस ठीक है ना तो इसमें ना हो रहा था ना ठीक है तो अब चक्कर में पढ़ गया कि या इसमें अल्डी हाइड है फिर ये दोनों टेश्ट देख नहीं रहा चलो एक कोशन उड़ गया फिर कह रहा है कि अगर ये पैंटा एसिटेट है था पैंस पैंटा एसिटेट ऑफ गुलकोस दर नौट रियक्ट विद हाइड् अब जो पैंटा एसिटेट था अगर तुम लोगों को याद हो ठीक है पैंटा एसिटेट ठीक है हमारे पास जो पैंटा एसिटेट था ये वाला यहाँ पर ये सियोच्चू पर खाली पढ़ा हुआ है ना पढ़ा हुआ है जब सियोच्चू मौजूद है भाई तो अभी सब्सक्राइब लोग पड़ रहे हैं कि अगर थिया चौ मधूद है तो क्या होना चाहिए हाइड्रोक्सील मिन से रिक्ट करना चाहिए हाइड्रोक्सीलमीन क्या है एन उस News अभी पीछे रियाक्ट कर रहा था एक बात होगी डबल कंडिशन क्रिएट होगी यह पर एक बार रियक्ट कर रहा एक बार रियक्ट नहीं कर रहा फिर एक और समस्या फिर और रिसर्च होती चलिए आगे अलफा एंट बीटा फॉर्म गुलकोज के दो आईसमर और मिल गए अलफा बीटा इट इस फांड़ेट गुलकोज एक्जिस्ट इन टू डिफरेंट क्रिस्ट्लाइन फॉर्म दो अलग फॉर्म में एक्जिस्ट करता है विच आर नेम एज अलफा एंट बीटा जिसका हम है अलफा वाइल बीटा फॉर्म जिसका मेल्टिक पॉइंट चार्स होता है इस अप्टेन बाइट किस्ट्लाइज़ेशन फॉर्म होट एंड सच्ट्रेट सब्सक्राइट 371 कल्विन तो यह याद नहीं रखो चलेगा वो सिर्फ इतना बता रहा है अलग-अलग कंडिशन पर अगर किस्ट्लाइज़ेशन करते हैं तो दो अलग तरीके के गुलकोस मिलते हैं हमको एक अलफा और एक बीटा अब यह एक समय से खड़ी होगे कि यह जो ओपन चेन इस्ट्रक्चर था ना उससे तो समझ में नहीं आरा तो यह अलफा बीटा कैसे हो जाएगा यह ठीक ह फिर दिमाग लगाया है कोई ना कोई ओएच में भी एस्टू सिएचो ग्रूप वह साथ कम्बाइंड करके क्या कर ले रहा बॉंडिंग कर ले रहा है एंड फॉर्म साइक्लिक हैमिसीटल स्टक्चर अब हैमिसीटल बच्चे बहुत से कहते हैं सर हैमिसीटल हमिस्टल और एक or group है alcohol ether that is called hemiacetal और जब दोनों or होयाते हैं तो complete हो जाते हैं इसको हम लोग कहते हैं acetyl or ौ-r-o-r ठीक है यह मगर की टोन होगा तो की टोन होगा तो इसको पहले हैमिकेटल के बत नियों तो केवल संज्ञाने के लिए हम पर डाईग्राम डाला है कि हैमि एसिटल का मतलब का नाम है अगर एक कारवण पर एक और और होगा तो ऊसे at क्झेटल तो अब यहां पर साइक्लीप कमेस डिरया है क्जाए मर्ज कर जारा यहां तो क्या रहा है मौह क्या रहा है यह क्या było क्या होगा बंद गया अब है क्या जो state chain है ये भी exist कर रही है और ये equilibrium condition में equilibrium समझते हो ना ये भी मौझूद है ये भी मौझूद है और ये भी मौझूद है equilibrium वाले equilibrium समझते हो ना कि ये भी है और ये भी है जितना आगे जाता हो तुने पीछे आता है कि लिए रहे equilibrium वाली बाते हैं ठीक है ना, तो जैसे किसी बरफ को पानी में डाल दो, तो पानी भी है बरफ भी है, दोने चीज़ा एकसाथ, तो स्टेट चीन भी एकसिट कर रहे हैं और यहाले स्टक्चर भी एकसिस्ट कर रहे हैं, तो देख यहाँ पर क्या कह रहा है, इस लिए वो कुछ रहे हैं, इस लिए वो कुछ रहे हैं, तो खतम हो गया, इस लिए वो कुछ रियक्शन नहीं दे रहा था, और दो रूप देता है, इसके गुलकोस के, ठीकर दो साइकलिक रूप क्या है, इसके यह उपन चेन अच्छा, इस टू साइकलिक फॉर्म एक्जिस्ट इन एकलिब्रियम धिहान रखना, एकलिब्रियम में एक्जिस्ट कर अब जाए दिक्क्रत नहीं है, नीचे का पाट रूप चला आ रहा है, अब ज़्या पहले वाला कारवन देखो, ठीक है ना, सीवन को, यहाँ पर ओवेट यहाँ है, इसका ओवेट यहाँ पर है, खूम गया, जिस कारवन पर क्या लगा हूँ था, यहाँ लगा हूँ था, हलका सा अगर rotation change हो जाए तो पूरी property बदल जाती है किलियर है तो आप देखें ज़रा आप क्या इसके वाले बाते हो रही है तो फिर से ध्यान रखना ज़िस कार्वन पर अगर गौल सकता हुँ और यहाला पार्ट गोल सकता हूँ स्हें कार्वन चरह स्कॉऄ है अपरी इसे क्या पूरा सैख्लिक बना दे रहा है तो यह इसलिए क्या बոल देंगा है अब ब्रसाउजिम्हा आगया है है hemis textile क्यों कहा गया सको आ गया तो हेनिन किविछेंट किसम में रहन में कौन फुरेशं वह श्वर्ण में क teammates Self मों आता है अब कॉंपरेशंस का मतलब कि उन में के थिथर वह उस्ते प्रॉपर्टी अंतर आता है क्ष subscribe C1 called anomeric c1 कि व te hVE today गया है and anomeric carbon can be identified as the carbonyl carbon of the aldehyde or ketone functional group in the open chain form of the sugar जो open chain में aldehyde ketone का role play कर रहा था जो carbon जिस carbon पे aldehyde ketone था वो क्या हो गया घूम कर गया cycle बना लिया तो उसी carbon को हम लोग क्या कहते है anomeric carbon कहते हैं लिख लेना यही carbon अब क्या हो जाएगा anomeric carbon anomeric carbon देखो बटा सारे terms clear हो जाएगे बस दिहान से पढ़ते रहो ठीक है ना जपकी आ रही है जपकी आ रही है जपकी आ रही है पॉस करो वीडियो को मुझे पाइन डालो ठीक है लेकिन अगर structure अच्छे से clear हो जाएगा तो इसके objective question बहुत अच्छे से कर पा होगे clear है बाते हैं आगे आते हैं तो anomeric carbon समझ में आ गया anomeric carbon किसके साथ c5 के साथ मर्जय होता है anomeric carbon किसके साथ बना रहा है c5 के साथ बना रहा है clear है बाते हैं आगे आते हैं ठीक है such isomer that is alpha form and beta form are called anomers इन isomers को हम लोगे क्या नाम दे दिया anomers अब question आ जाएगा give the anomers give the anomers of glucose alpha beta बात समझ में आ रही है तो six members structure of glucose is called pyranose structure अच्छा जो six members structure होता है उसका हम लोग क्या बोलते हैं pyranose structure कहते हैं क्यों यहां पर बताता हूं मैं okay pyranose structure because of its analogy with pyran pyran हमारे पास एक chemical compound होता है यहां पर है कि next page पे है यह ना pyran pyran जो है ना जैसे कि बेंजीन होता है बेंजीन होता है वैसी कि हमारे पास pyran है अब पाइरन अब इसका भी हम cyclic structure बनाएंगे अभी तो देखो cyclic structure कुछ ऐसा बनेगा बताऊंगा मैं कैसा बनेगा कैसे करेंगे इसको इसको इसी से मिलता दूलता glucose का structure होता तो संबनेगों लों इसको हम लोग थे पायरनोस structure साइकनलीख वाले का दूसरा नाम और रिंगरत इंक अलत से निकला रहता है वो और प्रिए क्या रहा हैं सिंपल से यहां कंस्ट दे रहा ही क्या हो गया तो तो सी 5 ता इसका ज़ो ओई डिए ओ कर कर के इस वाले कर वाले कार्वन से यानि की यह वाला कार्बन है वται कहानी आगी इसके यह उटकर के यह ओ गया यह यह नगेटिव और यहक्द को गया है इसके जो लोरिय दिए यहाले कर देखना न. दिख रहा है ठीक है तो अब ज़रा गौर से देखना यहां पर क्या होगा ग्रूप उन्दा लेफ्ट साइड और फिशर आप उन्दा रिंग जो यह वाला पार्ट है इसको उपर रखना है यहाले पार्ट को डाउन कर देना है इसको ऐसे लिटा दो ठीक है यह लेट गया और लेटने के बाद इस वाले पार्ट को ऊपर नीचे वाले पार्ट को ग Zus उपर से लिटा दो इसवाले को और और इस वाले बनाने तुम्हारे लिए असानी हो जाएगी ठीक है ना तो डाउन वान दा रिंग अब कौन दा रिंग लिखा हुआ है दी कुल को फिसर प्रोडेक्शन है यह अब क्या हुआ है यहां चला गया यह यहां अटैक करेगा और फिर यह वाला अब यहां पर जैसी अटैक करेगा देखो क्या हो जाएती चैसे यहां पर बनालेगा यह तो अब इस ओ के पास यहां पर क्या प्लस में इस निकाल करको इसके पास बहेज देगा फिर ठीक है तो इससे होगा क्या फाइनली यह यह यहां आ गया और इस तरीके से मेरे पास क्या वन गया यह structure बन गया बीटा सब इसी के नाम है किलियर है किलियर तो देखो यहां पर एक याद कर लोगे गुरूप उपर कर देना है और राइट साथ वालों को डाउन कर देना अपना बन गया स्ट्रक्चर याद करने में बहुत असान हो जाएगा यह आगे आते हैं कि कि अग्या जेखे लेंगा और सी अब इसको देखो पाइरण यह पाइरन कंत्रें नोग से होते हैं तो देखो 123456 और उपर रहे तो यह इसको रिप्लकोश होंगे धोनों डी प्लस धी प्लस हैं और जब यह निग नीचे हो जाए बस यह वाल नीचे हो जाए तो इसको क्या कहते हैं अलफा डी प्लस ग्ल्कोस बात वागए हमारा ठीक है, किलियर है, बात समझ में आ रही है, यहां तक बात है किलियर है, अच्छे से एक और ये वीडियो को पॉस करें, और एक और दो आ इस्ट्रक्चर को बनाने कोशिश करें, मैच करें चीजों को, फिर चलते हैं आगे, चलो, next अपना क्या है, फ्रक्टोस, अब फ्रक्ट कीटों, यहां क्या होगा है, कीटों होने वाला है, वहां LD-8 ता, यहां क्या होगा, कीटों होगा, हैक्स, छे कार्मन होगा, और और ओस, सुगर होगा, इस अप्टेन अलॉंग विद ग्लुकोस यह बनता है ग्लुकोस के साथ बाई हाइडोलिशिस ऑफ डायसेक्राइट सक्रोस यह भी अभी आगया आएगा जब डायसेक्राइट पढ़ेंगे तो इसको हम यहां पर भी सोड़ा सा रिवाइद हो जाएगा मारे पास कि सक्रोस को जब तुम तोड़ते हो तो यहां पर होता क्या है थु elkaar सा चॉत्था कार्वन जो है यह क्या है इसका यहां पर यहंपर यह निकल जाता है H ठीक है यह H2O बहार आ जाएगा और यह वाला ओ डारेक्ट यहां जुड़ जाता है और क्या बनता है यह जब इस तरह के से बन जाता है तो जो मोनो सैक्राड होते हैं इस तरह के जुड़ते हैं वाटर मॉलेक्यूल बहार बन बन के निकलता रहता है और एक-एक मॉलेक्यूल आगे जुड़ता रहता है और जब हाइडोलिसिस होगी तो वाटर मॉलेक्यूल इसमें एड़ हो जाएगा जुड़ गया दोनों का अपना पार्ट दे दिया खेल खतम और यह वापस से तूट गया ही है हाडोलिसिस होगी इंदर प्रिजनस अफ वाटर यह इन्वर्टेज लिखा हुआ है क्या लिखा हुआ है यह इन्वर्टेज एंजाइम है जिसकी मौझूदगी में यह काम हो रहा है ठीक है ना तो सक्रोस देख लो सक्रोस क्या है यह तो मैं पास क्या था है गुलकोस और यह किया है फ्रक्टोस तो यह तुमको वैसे भी याद करना पड़ेगा आगया आएगा डाइस सेखरेट जब पड़ेंगे हम लोग कि वहाँ पर आएगा यह सकुरूस किसे मिलके बना होता है तो यह गुलकोजा फ्रक्टोस निलके ब यह भी फूट्स पाए जाता है फ्रक्टोज आज़ों सब्सक्राइब कर रहा है वैसे जब इसके रेक्षिन कर रहा है तो हमने क्या पाया कि इसके अंदर की टोनिक फंक्शनल ग्रूप होता है याद रखना उसमें क्या था यह क्या है कीटो हैक्षोस था बोलो कीटो हेक्षोस गूप एट कार्वन नंबर सेकेंड ठीक है ना and सिक्स कार्वन इन स्टेएटें √ होते हैं श्टे चैन में छे कार्वन होते हैं यहेसे लिप टॉल्च टू ड इसरी ज이가ह बहुत जादा पाजाता और ड want को हम D- fructose ना यह लिख दूम है सही से D- fructose तो इसको ऐसे लिखेंगे हम लोग इस शोन इन दा फिगा तो देखो यहां पर क्या है यह कारवर नमबर वन यह टू यह थ्री यह फॉर यह फाइव दूसरे नमबर पर की टोन लगा हुआ है और यह जब आगे जाके हम सेम पाट करेंगे इसको इससे मर्ज कराएंगे तो दूसरा पांच वाला मर्ज हो जाएग ठीक है ना दूसरा पांच वाला मर्ज होगा सीम जीर आएंगे अब इसको समझना असान हो जाएगा ठीक है इस ओपन चेनी स्टक्चर यह रहा इसका ओपन चेनी स्टक्चर बोल लो फिशर प्रोजेक्शन कहलो कुछ भी कहलो क्लियर है आगे आते हैं इट आगे आते हैं इ इसका इसका बनाएंगे आगे जब इसको क्यों बना देंगे तो इसको फ्युरा नोस इस्टक्चर भी बुलाते हैं पायर नोस घुलकोस था यह कि क्या है फिर नोज़े फ्यूरों इस फाइब नभर साइकली अपाउंड फिर जो हता है फाइब अपसिजन फोर कारवन एक अक्सिजिन होता है चार कारवन एटम होते हैं तो कि लिए रूइ बात अब यहां पर बात समझ में रखो जिस कारवन फे क्या लगा वहा था दूसर और यही वाला गुरुक उधर पे है तो बीटा हो जाएगा तो दिमाग बिल्कुल को लेट करते हुए पढ़ना तो सारे स्ट्क्ट्ट्र से समझ में आएंगे ठीक है आगे आते हैं अब क्या कह रहा है यह अब यह अब यहां पर कहानी है कि हाँ हम यहापर कह सकते है यह आ ओए और यह जब दोनों ऊपर है तो यह क्या है बीटा है और जब नीच्छ वाला पाट उपर चला गया तो क्या हो जाएगा सेम वैसे याद रखेंगे बाद आखी पूरा अपना सेम है ठीक है ना तो एक और पर एक नीचे और बाद आखी अपना इस ट्रक्टर याद रखेंगे 1 यह चला गया वन यहागां से क्या करना है यहां पर जब बनाओगे तो तुम लोग ध्यान से इसका open chain structure पहले यह बनाओगे फिर इसको merge कराने कोशिस करोगे अच्छा यह ऐसे merge हो रहा है ठीक है और फिर उसके बाद ध्यान से और फिर इसके बाद इसका यह बनाओगे एक साथ पहले इस्टेट फिर गुमा के फिर यह बना लोगे क्यों सामवे रहेंगे नंबरिंग कर लोगे वाएंड टूट्री फॉर फाइफ किस से किसको मिला रहें कौन सा अनुमरिक कारवन है अलफा बीटा की क्या निश बजली यह सका इस्टेक्ट्चर रहें अब आते हैं हम लोग आगए वापस पर तीसरे पोइंट पर यह गलेक्टोज तो ग्रीघ्ड पास्चर पहली बार लूइस पास्चर निशीं अलग किया था ने इसक्स करवन तूद से मिलन से स्टेट ग्रीक ग्रीक बीक में गेलेक्टोस का मतलब क्या होता है? मिल्क होता है, दूद, ठीक है? followed by the suffix of sugar, o's तो नाम क्या पढ़ गया? इस गेलेक्टोस से इसका नाम क्या पढ़ा? गेलेक्टोस, अब दिमाग में रहेगा, अच्छा, मिल्क में क्या पाए जाता है? गेलेक्टोस पाए जाता है, ठीक है? अरे हासदो, कोई नीए धीधरे याद हो जाता है, परिशान नहीं होना विल्कुल भी, लेकिन समाझना पढ़ेगा बच्छों अभी, ठीक है? अब यहाँ पर करना क्या है? मैं तुम बता दूँ, जैसे गुल्कोस है यह, गुल्कोस का इस्टक्चर याद है, मैंने ऐसे करवाया था, याद आ गया वर कुछ लोगों को, है ना, ऐसे करवाया था, अशर करवाया था, ठीक है, यह ओएच ऐसे है, गलेक्टोस में दिखक्या हो गया, यह कारवन नमब लेफ्ट, राइट में था, यह कहा आ गया, लेफ्ट में आ गया, तो यह चौथे कारवन का घूम जाने के वज़े से, इसके पूरी पॉपर्टी के बदल जाती है, घूम जाने का मतलब मैंने बता है ना, कि जैसे मेरे इस दो हाथ दर लगे हुए, और यह हाथ को खाड के म तो डिट निटो same केवल कहाँ आंतेर है neighborhood नंबर फोर पे करबन नंबर फोर पे clear है, आगे हाते हैं आया क्या गे जांट धर उक्रें इसके बीदो निशमर होते हैं डी और L form होती है इसकी D galactose and L galactose the letter letter मतलब बादवाला यहां पर letter मतलब बादवाला तो बादवाला भी है यहां पर कौन है L galactose ठीक है is not naturally occurring in higher organism जो बड़े organism हैं यसे हम लोग है जानवर बड़े उनमें नहीं पाए जाता है as it cannot be further metabolized इसको आगे हम तोड़ नहीं पाते है हमारी body इसको consume नहीं कर पाती है तोड़ नहीं पाएगी metabolize नहीं कर पाएगी therefore the term galactose will be used to indicate D galactose इसलिए ध्यान रखना जब भी हम galactose का इस्तमाल करेंगे नहींगे तो किसके लिए इस्तमाल करेंगे D galactose के लिए तो देखो है यहां पर सिरह सिरह सिर्या concept है हमारे पास तो अगर यह समझ में आ गया है तो देखो जारए यहां पर कि यह D galactose इहां पर क्या है एक,दो, थीन, चार है नो तो यह आगा है यह L-galactose हो गया यहां पर ठीक है तो चौथे नंबर वाला यह एक्चुली यहां होना चाहिए था और यह D हो गया और यह L हो गया तो इसकी दो रूप मौझूद है D और L फॉर्म मौझूद है इसकी D-galactose और L-galactose नीचे की हिसाफ से हमने इसको D और L किस स यह compare करवाया है glycerally height से किसे compare करवाया है glycerally height से जैसे कि हमने glucose को करवाया था clear है the other interesting fact about galactose कुछ और बाते जान ले most of the galactose ingested by the human gets converted to glucose तो galactose जब convert होता तो पहले glucose में convert होता है फिर जाके हमारी body उसको digest कर पाती है गलको से बनती है तो क्या बना लेती है Lar Scout लिपीट फैसे बनता तो ग्लाइको बन जाता है और जब प्रोटीन से बनता है तो ग्लाइक को प्रोटीन मन जाता है इसका इसमाल हम लोग करेंगे इन global साब बाते बता कहीं नہं जुडेंगी आ कर कि它 2 तो बहुत सारी बात यहां जुडने वाली है तो बिलकुल ध्यान रखें लेक्ट्र को बड़े काज़े से देखते चलें ग्लाइकोपूटीन क्या है ग्लाइकोलीपिट्स क्या होते हैं तो सिंपल सा कॉंसेप्ट किस से जुड़ रहा है उसके हिसाब से हमारा कॉंपोनेंट बन जाता है ग्लेक्ट्र कैन एग्जिस्ट इन ओपन चेंट फिशर प्रजेक्शन एस वेले साइकलिक फॉर्म इसके भी ओपन और साइकलिक दो रूप माजूद है वह लगग लगग सेम ही हो गए ठीक है तो देखते हैं क्या है यहां पर हमारे पास लास्ट फ कि यह ऐल्ली हड या डरिवेटिव हो गया है l2 hexos बोलेंगे और री डूसिंग सुगर है यह ना री डूसिंग सुगर कौन होती है पड़ चुके हम लोग जो टॉलेंस और ञट्र позволoles को रिडूस 극न कर देती है उनको रेडिएसिक हर कहते है तो लिलीलिन साइकलिक फॉर्म found in mammal is the pyranose form 6 structure है तो पाया जाता हो पाया जाती है which is a epimer of glucose epimer का मतलब में पाया चल चुका है as it differ only by the configuration of hydrosis group at group on the C4 अभी आपने देखा था कि क्या अंतर है epimer वाले में कि glucose और इसमें कितना अंतर है केवल C4 पर जो position है वो अलग है दा फिरोनस form is found in many lower जो इसका फिरोनस form है अब देखो इसके दोनों form है गुलकोस का केवल पायर नोस था गैलेक्टोस का पायर नोस और फिरोनोस दोनों फॉर्म पाये जाएंगे देखिंग अभी प्रजातीयां बेमारी फिलाती है हमारी शरीर में उनके अंदर भी फिरोनस की फार्म पाये जाती है वेर इट में प्ले इंपोर्टन रोल फॉर एक्जामपल फॉर सर्वाइवल यह फिरोनोस की जो फॉर्म पाई जाती है ना इसकी गलेक्टोस की लोगर ऑगनिजम में जाकी बैक्टरिया वगरा के अंदर है जो उनके जीने में मदद करती है ठीक है वाइल इस बायो संथेटि सिंथेटिक पाथ से किस तरह से बैक्टरिय के अंदर बन रहा है हम उसको टार्गेट करते हैं फॉर डवलमेंट ऑफ न्यू ड्रग टू ट्रीट इन्फेक्शन कॉस्ट बायदा पैथोजन ठीक है ना हम इसके बनने की प्रोसेस को टार्गेट कर लेते कि ऐसे बनता है ड्र इसमें नीचे है तो इसमें क्या आगया ऊपर आगया यह तो इस तरह के से कमपरेटिव ग्लुकोज और गैलक्टोज अभी मैं बताऊंगा तीनों इस्ट्रक्टोज गैलक्टोज तीनों को ओपन वाला एक साथ लिखेंगे ठीक है ना लिख करके तुम लोग प्रैटिस करन और दो phironose की होंगी इन दा साइकलिक फर्म galactose exist as 4 stereoisomers 2 have 5-member ring consisting of oxygen atom and 4 carbon atom namely phironose ring and 2 have 6-member ring consisting of 1 oxygen atom and 5 carbon atom namely pyranose ring तो वही बात repeat कर दिया, इसके 2 रूप आई जाते हैं pyranose के 2 form होँगे alpha beta और phironose के 2 form होँगे alpha beta इन solution में pyranose and phironose form are in equilibrium, solution के अंदरी साथ में रहते हैं with the open chain form किसके साथ रहेंगे एकली में open chain के साथ but since the furanus form is less stable जो furanus form होती है इसकी वो less stable होती है then the pyranus form से यह mark portion कर लेना the equilibrium is strongly shifted towards the letter तो वह equilibrium कहां शिफ्ट हो जाएगा जो ज्यादा stable है उसकी तरफ चला जाता है equilibrium तो ध्यान रखना furanus form is less stable than the pyranus form क्लियर है तो देखो जाए यहाँ पर यह open chain structure है जब ठीक है यह वाला कारवन आकर से जुड़ेगा तो क्या बना alpha b galactopyanus alpha d galactopyanus ठीक है बीटा और alpha दो रूप बन गए इसके बास समझ में आ गई ठीक है आगे आते हैं और यही जब यह वाला वह आकर जुड़ेगा तो देखो यहां पर क्या बना हमारे पास यह फिर नोज structure है ना एक दो तीन चार और पांच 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 structure वाला क्या क्या आता है फिर नोज structure तो दिहां रखना है इस वाले को जोड़ों को तो काईदे से यहां जोड़ लेना इस तरीके से और इसको गुरिंग को घमाल होगे तो यहां उपर हो गया फिर ओच आ अपना दैन ओच आ गया और इस चौथे वाले से यह वाला सी यह वाला सी ठीक है ना और यह सीच टू ओएच और इसके यह लगा होगा है तो यह आला सी पांच वा और यह चटा यह पांच वा और यह चटा यह पांच वा और यह चटा के लिए रहा है दिखाई दे रहा है ठीक है तो इस तरीक इसको बना लोगे अब इसमें क्या एक यह उपर है एक नीचे तो अलफा और बीटर डी ग्यलेक्टो फीरणोज तो यह इस्ट्रक्चर्स हैं जो तुम लोगों क्या करने हैं समझने हैं ठीक है कि इसके पाइर नोज और इस हाँ पर तुमको बना करके प्रैक्टिस करने को इस्ट्रक्चर पर खास फोकस है ठीक है औ तो इस्ट्रक्चर में ज्यादा फोकस करोगे एडिसनल बातों को सब्सक्राइब रखोगे लेकिन हाँ क्योंकि एडिसनल बातों में बहुत सारी चीज़ा एक्ष्ट्रा भी है जो इस्ट्रक्चर के अंदर ही काउंट की जाती है तो क्या चीज पूछेगा तो हमें आइडिय अधिस्ट्रक्चर वट जातों में जाती है जातों में जाती है